साथियों, आजखल पूरे देश के अंदर बहत चल रही है GST को लेकर के कई लोग हैं वो GST को लेकर के अलग-अलग व्यक्तर व्यक्त कर रही है आपको क्या लगता है? GST के बारे में आपके क्या विशार है? एक जिम्मेदार नागरिक होते वे मैं ये मानता हूँ कि हम सब को अभी सरकार का सपोर्ट करना चाहिए GST इंप्लेमेंटेशन पर सरकार को सहयोग करना चाहिए और GST के सकारत्मक पक्षों को सब के सामने रखना चाहिए लेकिन इसी समय एक बहुत महत्वपून नीतिकत मुद्दा हम सब के आखों के सामने आता है कि आखिर सरकार की नीती क्या है, सरकार की उद्धिश्य क्या है और सरकार क्या करना चाहिए, क्यों करना चाहिए GST लागू करने से एक बात साफ है JST लागू करने के पीछे सरकार कَ जो मकस्त है वो है अधिक से दिक लोगों को tax bracket के अंदर लाना जिस से सरकार की हामदानी भढ़े अधिक से दिक लोग सरकार को tax चुकाएं पूरी प्रोसस इस तरह से सरकार के tax उसके bracket के अंदर आ जाए इस प्रकार के प्रयासों से डेफिनिटली देश की GDP बढ़ेगी ये एक अच्छी बात है GDP बढ़ना बहुत अच्छी बात है देश की GDP देश के अर्थ व्यवस्ता में तरक्की आएगी देश के अधिक सदिक व्यापारी ओनलाइन अपना return submit करने लग जाएंगे regularly return submit करेंगे तो देश की पूरी economy के बारे में सरकार के पास सही information आएगी व्यवस्तित information आएगी और इस प्रकार से एक देश के अंदर एक आर्थिक प्रगति को एक सकारात्मकबल मिलने लगेगा लेकिन एक दूसरा पश ये भी है जिस पर कोई बात नहीं कर रहा है सरकार GDP पर आर्थिक विकास पर और इस प्रकार के GST जैसे प्रयासों के द्वारा अपनी देश की economic progress के लिए जो प्रयास कर रही है उससे एक बात साफ जलक रही है कि सरकार की प्राथ्मिक्ता ये इनकेiber current GDP बढ़ाना है ये इनके अधिक से धिक लोगों को tax की bracket में लाना है सरकार की आमदानें बढ़ाना है लेकिन इस प्राध्वमिक्ता को आगे लाने के बाद जो निगेटिव पक्ष है उसकी तरफ कोई बात नहीं कर रहा निगेटिव पक्ष ये है कि छोटे छोटे व्यापारियों को स्मॉल बिजनसमेन को सब को अगर आप टेक्स के ब्रैकेट में लाने के कौशिश करेंगे आउनलाइन डिटर्ण जमा करा सकें आउनलाइन डिटर्ण की प्रोसेस को इंप्लिमेंट कर सकें टेक्स ब्रैकेट के अंदर लाने के पीछे जो सरकार का मकसद है वो ठीक है सरकार का मकसद सरकार के इस तर पर काबिल उतारीफ है लेकिन ये उच्छी पर नहीं है कि आप ब बड़े businessmen हैं, बड़े व्यापारी हैं, उनके उपर आप tax लगाईए, बड़े organization से उनके उपर आप tax लगाईए, tax collect करेए और उससे जो आमदानियों उसको चोटे व्यापारियों के लिए, छोटे लोगों के लिए, गरीब लोगों की मदद के लिए उस आमदानी को इस्तेम उसके साथ भी मैच नहीं कर रहा है, सरकार क्या चाहती है, सरकार का उद्धिश्य होना चाहिए अधिकतम लोगों का अधिकतम हिप, देश में एक ऐसा आर्थिक महावल बनाना, एक ऐसा एन्वायमेट बनाना जिससे अधिक सथिक लोगों अधिम ही बन सके, बेरोजगार होगा तो सुझेगा, चलो बेरोजगार रहने से अच्छा है, मैं अपना उपकुत का छोटा सा बिजनस शुरू कर लेता हूँ, और इस प्रकार बेरोजगार की समस्या दूर होगी, एक वक्ति अपना से रोजगार शुरू करेगा, तो दस लोगों को और इस प्रकार के प्रयासों से छोटे बिजनसमेन, छोटे आंत्रेपरियोर्स हतोत साहित हो जाएंगे, और वो खुद भी बिजनस के लिए बिजनस करना नहीं चाहेंगे, और दूसरे लोगों को भी प्रोसाहित नहीं करें, सीधे ही कोई वक्ति बड़ा बिजनसमेन नहीं ब सरकार की प्राद्मिक्ता तो लोगों की खुशालिय होनी चाहिए, अधिक से अधिक लोग मेल जूल के साथ में रहें, आपसी प्रेम से रहें, उसके लिए सरकार को प्रयास करने चाहिए, तो सरकार को अपनी टेक्स ट्रक्चर पर फिर से विचार करना चाहिए, हम GST का सप प्रकुरियाओं को सरल बनाना देखिये दोस्तों, हम सब मिलकर के सरकार को निवेदन करें कि कुछ ऐसे प्रयास हो कि लोगों की खुशाली सरकार की पहली प्रात्विक्ता बन जाए नहीं कि जीडीपी बढ़ाना या टेक्स बढ़ाना